मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार तुझ पे निसार कर दूं। मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों। आज का जो इस वक्त का जो वीलॉग है ये है करप्ट, बेईमान, चोर उचक्के सियासतदान और हम जैसे बेवकूफ़ गुलामों के ऊपर जाली अदलिया। मैंने जब से होश संभाला है, मैंने हमेशा गरीबों को इस Pakistan में तड़पते हुए देखा है, खाने के लिए, घरों के लिए, और सबसे बड़ा जो मसला वो इंसाफ के लिए। अगर कोई किसी भी जगह से अगर इंसाफ ना मिले तो इंसान की सोच होती है कि कम अज़ कम अदालतों से इंसाफ तो ज़रूर मिलेगा। लोग अदालतों का रुख करते हैं और जो चार पैसे उनके वहां बचे होते हैं वो वकील या अदालतों में खर्च हो जाते हैं, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता। लोग जब पैसा ख़त्म हो जाता है तो फिर वो क्या मजबूरी होती है, वो कहते हैं ठीक है यार, या तुम मुकदमा छोड़ो या वो जो बंदा चोर उचक्का जिसने आपकी ज़मीन पे कब्जा किया है, मकान पे कब्जा किया है, उसको कहते हैं यार मुक मुका करो यार, जो तुम्हें चाहिए ले लो, जो तू देना चाहता दे दे। क्यों? अदालतों में दस दस साल, पंद्रह पंद्रह साल, बीस बीस साल तक मुकदमे चलते हैं, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता। दूसरी साइड पे चोर, उचक्के, डाकू, क्रिमिनल, टेररिस्ट के फैसिलिटेटर्स, उनके लिए आधी रात को भी अदालतें खुल जाती हैं। और यहां तक मैं तो एक पूरी दुनिया के अंदर एक तमाशा Pakistan का इन लोगों ने बना दिया है कि एक मुजरिम, मैं उनको मुजरिम कहूंगा क्योंकि प्रूव्ड केसेस हैं, एक मुजरिम जिसका ट्रायल ही नहीं हुआ किसी अदालत में, फर्द जुर्म ही नहीं लगी, चार्जशीट नहीं मिली, तो हाई कोर्ट उनको बरी कर रहा है। किन से बरी कर रहा है? मुकदमा से। ओ भाई पहले पहले ये बता तो दो ये कौन से मुकदमात हैं, कौम को बेवकूफ मत बनाओ। एक वो केस जिसके ट्रायल ही नहीं हुआ, शहबाज शरीफ जिसका फर्द जुर्म लगनी थी और लगी लग, उसी जिस दिन लगनी थी उसी दिन उसको वजीर आजम बना दिया गया। वाह क्या बात है, ये है, ये Pakistan में होता है। और इसी तरह राना सनाउल्लाह जो नारकोटिक्स का ओपनली फैसलाबाद में पूरी दुनिया के अंदर उसका नाम है, इतना मशहूर मरूफ बॉस है नारकोटिक्स का, वो भी इसी तरह ही जो नारकोटिक्स कोर्ट थी उसके अंदर वो फर्द जुर्म उसने लगे नहीं दी, कभी वो बीमार, कभी वकील बीमार, कभी कोई दूसरा वकील चेंज हो गया, कभी तीसरा चेंज हो गया। और वो भी देखें कि वो उस केस, उसका केस चला ही नहीं, और कैसे ये पहले बता दिए कि वो अदालतें कैसे उनको बरी कर रही हैं और कौन सा ट्रायल हुआ है। बरी तो तब होता है ना कि अगर केस चला हो, वो केस चला ही नहीं तो बरी किस चीज पे? मजाक बात बनाओ, बना दिया तुम लोगों ने। चीफ जस्टिस साहब याद रखिएगा, अल्लाह ताला के बाद किसी भी मुल्क में किसी को इंसाफ लेना होता है तो वो आप हैं चीफ जस्टिस ऑफ Pakistan, जो इंसाफ मुहैया कर सकते हैं। बकाया जजेस सारे नीचे हैं। मैं इतनी सी कहता हूं, इतने सही अगर एहसास हो आपको कि जिस ओहदे पे आप बैठे हैं उसकी पासदारी कीजिए, इस अदालत का एहतराम कीजिए। आप लोगों पे सुओ मोटो एक्शन लेके लोगों के ऊपर वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाते हो, खुदा का वास्ता कभी अपने ऊपर भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाओ। आप अवाम को कोई किसी किस्म के रिलीफ नहीं दे रहे, रादर अवाम के ऊपर मजीद बेइंसाफियां कर रहे हो। ये बेइंसाफियां नहीं क्यों क्यों नहीं है? ये चोर डाकू उचक्के जिन्होंने अवाम को लूटा, अवाम का पैसा लूटा, बगैर किसी ट्रायल के आप उनको बरी कर रहे हो। फिर कह, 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 अगर आपके खिलाफ कोई बात करे तो कहे जनाब आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गई। कौन सी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट? पहले कोर्ट तो बना लो। चीफ जस्टिस साहब कुछ शर्म करो, इस Pakistan पर रहम करो। इन अवाम, गरीब अवाम जिनको रोटी नसीब नहीं होती दो वक्त की, इन चोरों ने लूट लिया Pakistan को, Pakistan को रेप कर दिया।
अफसोस की बात कि आप लोग या तो सीधा कह दो कि आप भी चोरों, चोर हो, डाकू हो, एक साइड पे कह दो जज हो, तुम दूसरी साइड पे तुम चोरों को फैसिलिटेट कर रहे हो, तो फिर हम क्या कहें? हम तो चोरों का साथी कहेंगे ना। फिर लगा देते हो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। बात यह, कोर्ट्स अवाम की होती हैं, पब्लिक मनी से बनती हैं, जज भी पब्लिक मनी से पलता है, और आप पब्लिक मनी से पैसे ले रहे हो, तनख्वाहें, और खुदा का वास्ता उसको हलाल कर दो। कुछ हया करो, कुछ शर्म करो, इस ओहदे का एहतराम करो, इस कुर्सी का एहतराम करो, जिस कुर्सी पे बैठो ये अदालत आलिया का बहुत बड़ा एहतराम है, लेकिन आप लोग एहतराम नहीं कर रहे, चोले पहन के आ जाते हो, बेरूपिये करप्ट लोगों को फौरन से पहले रिलीफ देते हो, जो गरीब आदमी है वो मर जाता है इंसाफ के लिए। ये Pakistan याद रखिएगा 220 मिलियन लोगों का Pakistan है। ये चंद जो जर खरीद गुलाम इन्होंने रखे हुए हैं अपने अदालतों में, जो नवाब चोर डाकू बैठे हुए हैं, इनका Pakistan नहीं है सिर्फ। ये शरीफ खानदान ने आज तक Pakistan के लिए किया क्या है? डाका चोरी के अलावा जरदारी ने क्या किया है? और मौलाना फुजला उसने क्या किया है? ये मौलवियों ने हमें डिवाइड किया है फिरकों में, ये भी चोर उचके हैं, कहेंगे जहन्नम मिलेगी, ये मिलेगा, वो मिलेगा। भाई पहले बंदे का बन, बच्चे बन जाओ, पहले इंसान तो बन जाओ, मजहब तो बहुत दूर की बात है। जब तक इंसान नहीं उस वक्त तक मजहब नहीं है। पहले इंसान के बच्चे बन जाओ। लूट गए हो Pakistan को, सियासत सियासत नहीं, तुम चोर हो, डाकू हो। मौलाना फजलू तुम भी चोर डाकू, गलीज बदबूदार जानवर से बदतर हो तुम। और जरदारी दो टके का गुंडा, आज देखो वो भी माफिया का चैंपियन, दुबई के अंदर क्या क्या अंपायर्स खड़ी हैं, दूसरे मुल्कों में क्या है। NAWAZ SHARIF जिसकी कोई औकात नहीं थी, वो वो जो उसकी बेटी छोटा सा ऑपरेशन, वो जो क्रिकेट का गेंद होता है ना, जब फट जाती बीच में से, उसको सिलवाने गई है वो, आज तक वापस नहीं आई। और जिनको उसको घर में कोई बर्तन साफ करने के लिए ना रखे, वो इतनी चोरनी है। और जरदारी का वो पता नहीं बेटा या बेटी या क्या है वो, उसका तो आज तक ये नहीं पता चला कि वो मर्द है एक औरत है, क्या है वो। वो ढीला बंदा या बंदी, बारिश आता तो पानी आता है, और जिसको चपरासी की नौकरी ना दे वो हमारे ऊपर फॉरेन मिनिस्टर बना हुआ है। मैं अभी Pakistan के लोगों से, अपने बच्चों से, यंगस्टर से, जो नेक्स्ट जनरेशन है, जिन्होंने इस मुल्क को संभालना है, मैं उनसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं, बहुत हो चुकी है, अभी आपको बाहर निकलना पड़ेगा। आपको कोई इंसाफ नहीं देगा अगर आप इंतजार करोगे कि आपको कोई इंसाफ दे देगा। नहीं, ये माफिया है, ये चोर डाकू ऊपर बैठे हुए एक दूसरे को लुक आफ्टर कर रहे हैं। Imran Khan बेचारे ने एक उस औरत जज जो थी, सो कॉल्ड जज, मैं तो उसको जज भी नहीं मानता, चोरनी, जिसने एक चोर को रिलीफ दी, कौन सा जज, उसके बाद बात खिलाफ नहीं की थी, एक छोटी सी बात की और उस पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा दी थी। मैं Imran Khan की जगह होता ना तो मैं उनको पहले घसीट के बाहर लाता, अगर बगैर तो पहले साबित करो ये अदालत है, ये अदालत है, आपने रंडी खाना खोल रखा है, बगैरती खाना खोल रखा है, जहां पे अमीर ज़ादों से पैसे लेते हो और उनको रिलीफ देते हो, गरीब आदमी आपका मर जाता दरवाजों पे, अंदर नहीं आने देते तुम लोग, उसी गरीब के पैसों से पलते हो बगैर तो उनको अंदर नहीं आने देते, उनकी जामा तलाशी हो रही होती है। NAWAZ SHARIF, शहबाज शरीफ जी बड़े बड़े चोर आते हैं, जज खुद खड़ा होकर उनको वेलकम कह रहा होता है, और लानत है तुम लोगों पे। अभी मेरे पास यकीन कीजिए सिर्फ एक ही होप है, एक ही होप। मैं एज ए रिटायर्ड वेटरन, मैं वेटरन की बात, मैं रिटायर्ड मेजर, मैं एक बात कर रहा हूं, एक मेरे पास सिर्फ एक उम्मीद रह गई है, वो आखिरी उम्मीद रह गई है, general Asim Munir, chief of army staff, my younger brother, kindly please, मेरी आपके हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, प्लीज आगे बढ़िए मत, आप पूरी कौम आपको बाई गॉड दुआएं देगी, पूरी कौम आपको सर हाथों पे उठाएगी, इस कौम को आजाद करवा दीजिए। ये चोर डाकू लफंटर सबको उठाइए, चाहे जजेस है चाहे कुछ भी है, सबको उठा दीजिए एक रात में, कोई मुश्किल नहीं है आपके लिए, हकीकत बता रहा हूं। और जनरल बाजवा मेन कल्प्रिट, वो बॉस था इनका सबका, उसने सबसे चोरों से पैसे भी लिए उसने, उसको भी गिरफ्तार कीजिए, इंक्वायरी कराइए, समरी ऑफ एविडेंस रिकॉर्ड की, उसका फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल होना चाहिए। मैं ओपनली ऑन ओथ कहता हूं, इस Pakistan के लिए, Pakistan Army के लिए आज भी मेरा आखिरी कतरा खून का वो हाजिर है और इंशाल्लाह दूंगा। हमने सेक्रीफाइस किया है इस Pakistan के लिए, इस Pakistan फौज के लिए। बाजवा की तरह हमने इधर उधर बगैरतियां नहीं की, ना ही कांगो के अंदर दो साल दो टन्योर काटे हैं, उसने तो हार्ड एरिया भी नहीं काटा था, माउंटेन की शील्ड लगाई थी ऐसे जैसे वो पहाड़ों चढ़ता रहा, वो तो उसका उसी पे कोर्ट मार्शल हो जाना चाहिए था। जनरल आसिम मुनीर, काइंडली मेरा बड़ी हम्बल आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस Pakistan को बचा लीजिए।
Pakistan की जो आर्मी की इज्जत है वो बहुत है, ये अवाम से बनती है, लेकिन बाजवा ने उसको भी नाक से पकड़ के सड़कों में डाला है। हम वाहिद बात करते हैं अपनी Pakistan Army के लिए, इस बगैरत ने मेरे ऊपर भी पर्चा करवा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस अल्लाह के यहाँ सुरखरू हूँ। मैं ओपनली कहता हूँ कि जिसने डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मेरे Pakistan को, मेरी Pakistan Army को या मेरी अवाम के ऊपर या मेरे हराम किया या उनके ऊपर डैमेज करने की कोशिश की, अल्लाह ताला उसको तबाह बर्बाद कर दे। मेरी आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, यंगस्टर से, जनरल आसिम इंशाल्लाह मुझे पता है, उम्मीद है कि वो इन लोगों को पकड़ेंगे और आपने जनरल आसिम का इस पाक फौज का साथ देना है। अवाम की ताकत जो है ना वो हमेशा जो आर्मी है उनके हाथों से निकलती है। आर्मी के पीछे जब अवाम होती है, आर्मी हर चीज़ पार कर जाती है। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि स्टैंड फॉर Pakistan, Pakistan को बचा लीजिए। और चीफ, Chief Justice साहब, अगर आपको अभी भी थोड़ा सा, थोड़ा सा इज्जत है इस चेयर की और इस अदालत की, तो प्लीज़ आप भी समझ जाइए, इंसाफ दीजिए इस Pakistan गरीब आवाम को आज़ादी दिलाइए। हम लुट चुके हैं, हमें लूट लिया गया दोनों, दोनों हाथों से, और बगैरतों के बच्चे आ रहे हैं, अदालतें खुल रही हैं, उनको रिलीफ दे रहे हैं। जिन केसेस का ट्रायल ही नहीं हुआ, Chief Justice साहब, सच और हक की बात है, वो काहे कौन सी आज़ादी, कौन सा उनको रिलीफ मिल गया? कोई केस ट्रायल हुआ, कोई चार्जशीट लगी उनके ऊपर? ये कोई इंसाफ तो नहीं है ना। अल्लाह ताला हम सब के ऊपर फजल करे। और मैं इस उम्मीद के साथ कि जनरल आसिम इंशाल्लाह विल टेक सम स्टेप्स, और मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ जितने चोर पहले बैठे हुए हैं गंदे अंडे, उनको भी हटाइए और नई बंदे लेके आए। Pakistan Army में बंदों की कमी नहीं है, मुझे पता है कि मेरी फ़ख्र है मुझे अपने Pakistan Army के लोगों पे, अल्लाह के फजल से बहुत काबिल हैं। जो जनरल भी आ रहे हैं बड़े काबिल हैं और इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को संभाल सकते हैं। और जनरल आसिम आपका वो पूरा साथ देंगे इंशाअल्लाह। Pakistan Army जिंदाबाद, Pakistan पाइंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम।
मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार तुझ पे निसार कर दूँ। मेरे वतन ये अकीदतें और प्यार।